ratan tata देश के सबसे प्रतिष्ठित व्यक्तियों में से एक है। उन्हें न केवल भारत में बल्कि वैश्विक स्तर पर भी लोग अच्छी तरह से पहचानते हैं। रतन टाटा टाटा समूह के पूर्व चेयरमैन हैं। देश के सबसे पुराने औद्योगिक समूह के मुखिया रतन टाटा अविवाहित है। हालांकि बहुत कम लोग ही रतन टाटा के परिवार के बारे में जानते होंगे। तो आइए जानते हैं कि रतन टाटा के परिवार में और कौन-कौन से सदस्य हैं। Jimmy Tata. Jimmy Tata Ratan Tata के छोटे भाई है, जबकि नोएल टाटा उनके पिता की ओर से उनके सौतेले भाई है। जिमी रतन टाटा से दो साल छोटे हैं और नब्बे के दशक में सेवानिवृत्त होने से पहले उन्होंने टाटा की विभिन्न कंपनियों में काम किया। वो भी रतन टाटा की तरह कुंवारे हैं। Simone Tata. Simone Naval Tata एक स्विस मूल के भारतीय व्यवसायी हैं, जो नवल टाटा की दूसरी पत्नी थी। सिमोन उन्नीस सौ इकसठ में लैक्मे लिमिटेड के बोर्ड में शामिल हुई और उन्नीस सौ चौसठ में कंपनी की प्रबंध निदेशक बनी। Noel Tata. Noel Naval Tata Naval Tata और Simone Tata के बेटे हैं। वे अपने पिता की ओर से रतन टाटा और Jimmy Tata के सौतेले भाई हैं। नोएल आयरिश नागरिकता वाले एक भारतीय व्यवसायी है। नोएल अपनी मां Simone Tata द्वारा स्थापित कंपनी ट्रेंट के भी चेयरमैन हैं। उन्होंने आलू मिस्त्री से शादी की और उनके तीन बच्चे हैं, जिनमें लिया, माया और नेविल है। Leah Tata. Leah Tata Noel Tata की सबसे बड़ी बेटी है। इन्होंने स्पेन के मैड्रिड में आईईई बिजनेस स्कूल से मार्केटिंग में मास्टर्स किया है। लिया ने साल दो हज़ार छह में Taj hotel resorts and palace में असिस्टेंट सेल्स एग्जीक्यूटिव के रूप में अपना करियर शुरू किया और ताज होटल में development and expansion project manager के रूप में भी काम किया। Maya Tata. Maya Tata opportunities fund में काम करती थी। टाटा अपॉर्चुनिटीज फंड के अचानक बंद होने के बाद माया ने टाटा डिजिटल में कदम रखा और वर्तमान में यहां काम कर रही हैं। Neville Tata. Neville Tata Noel Tata और आलू मिस्त्री के बेटे हैं। वो रिटेल चेन ट्रेंट के साथ काम करते हैं। नेविल ने वेस्ट साइड, स्टार बाजार और लैंडमार्क स्टोर्स के संचालक ट्रेंट में हाइपर लोकल फूड का मैनेजमेंट किया। उन्होंने किर्लोस्कर टेक्नोलॉजीज की निदेशक मानसी किर्लोस्कर से शादी की है। उनका एक बेटा है जिसका नाम जमशेद टाटा है।